हेलो दोस्तों, welcome to our channel PROFECTUS'S। तो आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं class 12 Maharashtra board new syllabus का चैप्टर नंबर 8 biology सब्जेक्ट का, जिसका नाम है respiration and circulation. तो ये हमारा फर्स्ट पार्ट है इस चैप्टर का, तो हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी को कुछ बेसिक बातें बता दूँ कि जिन्होंने अभी तक सब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए। और यहाँ पे ज्वाइन अस ऑन टेलीग्राम, मतलब हम आप लोगों को लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप, आप लोग उस लिंक को क्लिक करके टेलीग्राम पे हम, हमको ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे ज्वाइन करने के फ़ायदे होंगे, आपको बेस्ट हैंड रिटन नोट्स मिल जाएंगे, कॉन्सेप्ट्स मिल जाएंगे, कुछ शॉर्ट ट्रिक्स भी मिल जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर को। इस चैप्टर का नाम है respiration and circulation. तो ये चैप्टर दो, दो पार्ट में डिवाइडेड है, एक है Respiration, एक है Circulation. तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे Respiration का पार्ट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Respiration क्या होता है ये हम जानेंगे। तो गाइस, हमें कुछ भी जो लाइफ प्रोसेस करने के लिए, लाइफ प्रोसेस करने के लिए हमको एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। तो वो एनर्जी कहाँ से आती है? वो Respiration प्रोसेस से आती है। तो जान, जानेंगे गाइस Respiration प्रोसेस क्या है। It is a biochemical process of oxidation of organic compounds. यहाँ पे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स का ब्रेकडाउन होता है गाइस, जैसे कि इस रिएक्शन में आप सभी को दिखाया है कि ये ग्लूकोज का जो मॉलिक्यूल है ये, अ, ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट होकर ब्रेकडाउन होकर कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर में, और जो ये 38 ATP molecules of energy हम लोगों को मिले हैं, इस एनर्जी को यूज़ करके हम लोग लाइफ प्रोसेस करते हैं। तो गाइस, जैसे कि अलग-अलग, अ, ऑर्गेनिज्म से, अलग-अलग एनिमल से, प्लांट से, अ, सबके इन्वायरमेंट्स के साथ अलग कोऑर्डिनेशन है, तो सबका ब्रीथिंग का और Respiration का जो प्रोसेस है वो भी अलग-अलग है। तो हम लोग एक एक करके सब पढ़ेंगे। सबसे पहले गाइस यहाँ पे जान लेंगे the site for gaseous exchange. जो गैसियस exchange के लिए साइट है वो रेस्पिरेटरी सरफेस उसको बोलते हैं हम लोग। तो Organs of respiratory exchange, तो देखिए गाइस हम लोग देखेंगे कि कौन-कौन से ऑर्गन्स है जो respiratory exchange में काम आते हैं। Respiratory exchange is a simple physical process, जैसा कि मैंने आप सभी को बताया। Respiratory exchange क्या होता है गाइस, यहाँ पे ऑक्सीजन का जो इनटेक होता है, जो हम लोग ऑक्सीजन को अपने अंदर लेते हैं बॉडी के अंदर और कार्बन डाइऑक्साइड को आउट छोड़ते हैं। तो ये गाइस इसको जो एफिशिएंट गैसेस exchange के लिए जो रेस्पिरेटरी सरफेस है उसके कुछ फीचर्स है, वो इंपॉर्टेंट फीचर्स हम लोगों को पढ़ने हैं, जानने हैं कौन कौन से। तो सबसे पहले जो गाइस रेस्पिरेटरी सरफेस है वो उसका एरिया ला-, लार्ज होना चाहिए, लार्ज सरफेस एरिया, और वो थिन होना चाहिए, हाईली वस्कुलराइज होना चाहिए, बहुत सारे ब्लड वेसल्स होने चाहिए उसके आसपास, permeable to allow gas exchange of gases होने चाहिए, मतलब गैसेस का आना जाना हो सके ऐसा परमिएबल होना चाहिए। इट शुड बी मॉइस्ट, हल्की मॉइस्ट होनी चाहिए गाइस रेस्पिरेटरी सरफेस, तो इसको हम लोग एफिशिएंट गैस exchange वहाँ पे हो पाएगी। Gaseous exchange in plants, the shape and structure of plants facilitate gaseous exchange by diffusion. तो सो गाइस प्लांट्स और प्लांट्स के अंदर जो भी शेप एंड स्ट्रक्चर है अलग अलग गैसियस exchange के डिफ्यूजन के शेप है। मतलब गैसियस exchange कैसे होता है, डिफ्यूजन प्रोसेस द्वारा। अ टेरेस्ट्रियल फ्लावरिंग प्लांट जो ज़मीन पे पाया जाता है वैसे फ्लावरिंग प्लांट, उसके अंदर बहुत सारे एयर स्पेसेस होते हैं प्रेजेंट। कहाँ कहाँ प्रेजेंट रहते हैं एयर स्पेसेस, स्टेम में, लीफ में, रूट में।
This space this air spaces are continuous, ये हर जगह पाए जाते हैं, कंटिन्यूस रहते हैं, ऐसा नहीं है कि कहीं थोड़ी जगह पे है और थोड़ी जगह पे नहीं है। तो ऑक्सीजन जो है डिफ्यूज़ कैसे होता है? Air spaces through stomata. Stomata क्या होता है? एक पोर्स होते हैं जो लीव्स में और यंग स्टेम्स में पाए जाते हैं। देखिए गाइस यहाँ पे ये जो डायग्राम दिया है इसमें स्टोमेटल पोर लीफ में दिखाया है और हम लोगों ने यहाँ पे एक स्टेम लिया है, वहाँ पे भी कुछ स्मॉल स्मॉल पोर्स दिखाई दे रहे हैं। Carbon dioxide and water vapour diffuses out, यहाँ सेम प्रोसेस जो कार्बन डाइऑक्साइड का और वाटर वेपर का डिफ्यूज मतलब बाहर आते हैं वो भी स्टोमेटा के थ्रू ही आते हैं। In the aerated oxygen dissolve in the oxygen कहाँ पे डिजॉल्व होता है? मॉइस्ट एयर, मॉइस्ट वाटर में और रूट, रूट टिश्यू के बाद जो आसपास सॉइल्स होते हैं उसमें वो प्रेजेंट रहता है, उसमें और उसमें से वो ऑक्सीजन डिजॉल्व हो जाते हैं कुछ और रूट में चले जाते हैं डिफ्यूजन प्रोसेस के through. Woody flowering plants, trees and shrub have external impervious bark. जैसे कि गाइस इस डायग्राम में दिखाया गया है जो एक्सटर्नल बार्क्स हैं उसके थ्रू Respiration होता है। इसको हम लोग कुछ कुछ प्लांट्स में, वुडी प्लांट्स में। Gaseous exchange occurs through small pores in the stem surfaces called lenticels. जो स्मॉल पोर्स है स्टेम्स पे उसको हम लोग लेंटिसेल्स बोलते हैं गाइस। तो उससे भी वहाँ पे जैसा कि इस डायग्राम में है उससे भी गैसियस exchange होता है प्लांट में। Respiration इन एनिमल्स, इसके पहले हम लोगों ने Respiration इन प्लांट्स पढ़ लिया, अब हम लोग Respiration इन एनिमल्स। अगला जो वीडियो है एकदम बेसिक पार्ट है, ये थोड़ी वीडियो छोटी होगी। इसके बाद से जो वीडियो आएंगी उसमें हम लोग ये सब डिटेल में पढ़ने वाले हैं, तो वो वीडियोस थोड़ी बड़ी होंगी। तो इस इस वीडियो को पूरे देखना ताकि आपको सब बेसिक समझ में आ जाए कि हम लोग इस चैप्टर में क्या पढ़ने वाले हैं। तो चलिए Respiration इन एनिमल्स पढ़ते हैं। As compare to plants animals so plants के कंपैरिजन में एनिमल्स में ज़्यादा वैरायटी है रेस्पिरेटरी सर्फेसेस में और ऑर्गन्स है। तो respiratory surface differ in various in various animals. जैसे अलग अलग एनिमल्स हैं तो उनके रेस्पिरेटरी सर्फेसेस भी अलग अलग है। In animals depending upon the complexity of organism, मतलब वो ऑर्गेनिज्म कैसा बना हुआ है, उसके उसके आसपास सराउंडिंग कैसा है, मीडियम कैसा है, सर्टेन बॉडी पार्ट्स कैसे हैं, become specialize into different types of respiratory surface, respiratory organs. तो गाइस कुछ कुछ जो एनिमल्स हैं जिनके अंदर जो ऑर्गन्स है वो स्पेशलाइज सिर्फ Respiration के लिए ही बनाए गए हैं। तो हम लोग जानेंगे अभी आगे आगे कि कौन कौन से ऑर्गन्स कैसे कौन, कौन से कौन से एनिमल द्वारा Respiration किए जाते हैं। In higher animals this respiratory organs are also associated with transport system. जो हायर एनिमल्स है उसमें जो respiratory सरफेस है, वो respiratory ऑर्गन्स है, वो ट्रांसपोर्ट सिस्टम में भी कैसे काम आता है ये भी हम लोग जानने वाले हैं इस चैप्टर में। तो गाइस आपके टेक्स्ट बुक में एक छोटा सा टेबल भी दिया गया है जिसमें एनिमल किंगडम्स के जो कुछ एनिमल्स हैं उनको बताया गया है उनके अलग अलग रेस्पिरेटरी सर्फेसेस और ऑर्गन्स कौन कौन से हैं। तो सबसे पहला जो है प्रोटिस्ट, स्पॉन्जेस एंड सीलेंट्रेट्स, ये वाला है गाइस। इसका हैबिटेट एक्वेटिक है, ये पानी में ही पाए जाते हैं और इनके जो रेस्पिरेटरी सरफेस है वो है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। फिर जो गाइस नेक्स्ट है वो Flatworms like planaria, annelids, earthworms, Nereis examples है एम्फीबियंस। ये सब जो है गाइस एक्वेटिक और सेमी एक्वेटिक हैबिटेट में, और इनके रेस्पिरेटरी सरफेस क्या क्या है, plasma membrane, general body surface, moist skin. जो एम्फीबियंस है फ्रॉग जिसका एग्जांपल है, उसमें स्किन द्वारा भी Respiration किया जाता है। इंसेक्ट्स है नेक्स्ट गाइस, इंसेक्ट्स हमें टेरेस्ट्रियल में पाए जाते हैं, हैबिटेट उनके टेरेस्ट्रियल है, और उनके जो रेस्पिरेटरी सरफेस और ऑर्गन्स है वो हैं tracheal tubes and spiracles. Guys ये आपको याद रखना है, एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। नेक्स्ट है guys arachnids like spiders and scorpions, यहाँ पे हैबिटेट है टेरेस्ट्रियल और जो इसके रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स है वो है बुक लंग्स। गाइस आपको ये भी इंपॉर्टेंट रखना, ये याद रखना, ये भी इंपॉर्टेंट है। लिमुलस जो है एक्वेटिक हैबिटेट, बुक गिल्स इसके भी बुक गिल्स हैं इसके रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स, आर्थ्रोपोड से जो है एग्जांपल है लिमुलस के। Amphibian tadpoles of frogs, amphibian tadpoles of frogs जो है वो एक्वेटिक में हैबिटेट है और उसके, उसके जो रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स है वो है एक्सटर्नल गिल्स। फिश जैसे कि आप सभी को पता है इसके इंटरनल गिल्स है, एक्वेटिक हैबिटेट है। रेप्टाइल बर्ड्स एंड मैमल्स हम लोग वो है टेरेस्ट्रियल और उनके जो रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स है वो लंग्स हैं, और टर्टल्स जो अंडर वाटर रहते हैं उनके जो रेस्पिरेटरी ऑर्गन है वो है क्लोएसा। तो गाइस आज की इस वीडियो में इतना ही बेसिक्स मैंने आप सभी को पढ़ा दिया। नेक्स्ट वीडियो से हम लोग स्टार्ट करेंगे रेस्पिरेटरी इन ह्यूमन बींग्स, तो वो लेक्चर थोड़ा सा बड़ा होने वाला है गाइस। अभी आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के सारे वीडियोस बायोलॉजीज के हम लोग टाइम टू टाइम डाल दिया करेंगे, आप सभी देख लेना, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। गाइस इस वीडियो को शेयर करिए और चैप्टर जैसे जैसे स्टार्ट हो गया है वैसे वैसे आप लोग वीडियो देखिए। Thank you guys.